चलो दोस्तों, आज चलते हैं जंगल खिलौनों की खोज में, देखते हैं जंगल में आज हमें क्या-क्या खिलौने मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमारे साथ आगे बढ़ो, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो देखो यहाँ से ही हमें जंगल के अंदर जाना है। बहुत दिन से कोशिश कर रहे थे कि जंगल के अंदर जाए, तो आज ठान लिए दोस्तों जंगल के अंदर ही जाएंगे और खिलौना ढूंढ के लाएंगे। तो देखो हम ये वाले जंगल के अंदर एंटर कर चुके हैं। तो दोस्तों देखना है यहाँ पे हमारे लिए क्या-क्या खिलौना रखा गया है। तो दोस्तों अभी तक तो कोई भी वो देखो दूर कुछ दिख रहा है दोस्तों, वहाँ पे वो देखो वहाँ पे दूर कुछ तो दिख रहा है। तो चलो आगे जाकर देखना पड़ेगा वो कौन। अरे यार देखो, ये देखो यहाँ पे खिलौना, यहाँ पे खिलौना, वो देखो वो तो सबसे पहले हमारे नज़र में आया था। ये देखो आगे भी खिलौना है। तो देखो दोस्तों सामने कितना घना जंगल है। तो इस जंगल से हमें जाना है आगे और जाकर देखना है। अरे देखो यार यहाँ पे खिलौना है, ये देखो ये तो कलेक्टिंग बाकेट है, पर यहाँ पे देखो दो दो खिलौना, सेम खिलौना। ये देखो दो खिलौना वो भी सेम। और ये देखो ये कलेक्टिंग बाकेट सबसे पहले हमारी नज़र में आया था दोस्तों। तो देखना है कलेक्टिंग बाकेट के अंदर क्या क्या है। ठीक है, तो खोल लेते हैं कलेक्टिंग बाकेट। तो बिल्कुल खाली है, रोज़ तो कुछ ना कुछ टूटा फूटा चीज़ इसमें रहता ही है दोस्तों, पर आज देखो बिल्कुल खाली है। इसका मतलब आज हमें बहुत सारे नए नए खिलौना मिलने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आज यहाँ पे व्हील्स नहीं पड़ा है, कोई भी टूटा फूटा कुछ भी नहीं पड़ा है। तो दोस्तों यहाँ पे देखो दो खिलौना दिख रहा है, सेम खिलौना, पर देखो यहाँ तो टूटा फूटा खिलौना ही मिला है। ये देखो यहाँ से इसका पीछे का व्हील गायब है, दो सेट व्हील था दोस्तों वो गायब है, पर बाकी कंडीशन तो इसका बढ़िया है। ये कौन सा खिलौना है आप लोगों को दिखाता हूँ एक बार। ठीक है दोस्तों, देख लो धूप बहुत तेज़ है, बहुत ज़्यादा ही धूप है आज। ये देखो ये तो ट्रक है, ये देखो ऑयल टैंक का ट्रक। दोस्तों हमें एक ऑयल टैंक का ट्रक मिला है, वो भी बढ़िया कंडीशन में, जस्ट इसका नीचे का व्हील खुला हुआ है। तो दोस्तों इसे बाकेट के अंदर रखते हैं और व्हील ढूंढने की कोशिश करते हैं कि व्हील तो यहाँ पे हमें दिख नहीं रहा है, आसपास तो कोई भी व्हील नहीं है। तो चलो ये कौन सा खिलौना है इसे देख लेते हैं। और यहाँ पे भी तो हमें व्हील्स नहीं दिख रहा है दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है? ये देखो दोस्तों ये तो एक पुलिस ट्रक है। अरे वाह दोस्तों देखो हमें पुलिस ट्रक मिला है, वो भी सेम कंडीशन में, इसका भी नीचे से व्हील ही गायब है। बाकी कंडीशन देखो इसका बहुत ज़्यादा ही बढ़िया है। क्रेन दिया गया है पीछे, और ये आगे ट्रक है दोस्तों, वो वाला ट्रक में था पीछे एक टैंकर लगाया गया था, जिस वजह से वो ऑयल टैंकर ट्रक हो गया। और ये देखो इसमें क्रेन दिया गया है, इस वजह से ये पुलिस ट्रक है। तो चलो इसे भी जाके हम बाकेट के अंदर रख देते हैं। तो चलो बाकेट में दो खिलौना हमने रख दिए। बाकेट देखो बहुत ज़्यादा बड़ा बाकेट नहीं है दोस्तों, छोटा सा ही है, पर खिलौना बहुत ज़्यादा बड़ा बड़ा है। और दोस्तों यहाँ पे तो हमने कुछ दिखा था, यहाँ पे, यहाँ पे हमें कुछ, ये देखो, ये देखो दोस्तों ये क्या है, ये तो ये तो कुछ जाना हाँ दोस्तों ये तो एक रोड रोलर है। अरे देखो ये वाला तो हमारा नज़र में ही नहीं। अरे वो देखो दूर भी एक खिलौना दिख रहा है, वो देखो आगे देखो खिलौना दिख रहा है। तो दोस्तों आते हैं हमारा ये वाला खिलौना की तरफ, जो कि तो बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में है। ये तो एक रोड रोलर है, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है road roller ready to work. तो दोस्तों देखो हमें एक रोड रोलर मिल चुका है, बहुत बढ़िया कंडीशन में है। ये कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स है दोस्तों, ये हमेशा कंस्ट्रक्शन के काम में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जैसे कि आप लोग देख सकते हो रोड जब रोड बनता है ना, बड़ा बड़ा रोड या छोटा वाला जो भी रोड होना दोस्तों, रोड को एकदम फ्लैट करने में ये काम आता है दोस्तों। तो चलो ये रोड रोलर तो हमें गुड कंडीशन में ही मिल चुका है, इसे भी जाके हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो यहाँ पे कलेक्ट कर लिया रोड रोलर को। और दोस्तों एक चीज़ नोटिस किया आप लोगों ने कि इन दोनों का हमें अभी तक व्हील नहीं मिला है। यहाँ पे हमें खिलौना मिला था और इस साइड में देख लेता हूँ कि यहाँ पे है कि नहीं। नहीं दोस्तों यहाँ पे नहीं है। दोस्तों यहाँ पे एक खिलौना है। अरे अरे यार अचानक पेड़ हिलना शुरू हो चुका है। ये जंगल में यही होता है दोस्तों, आप लोगों को पहले भी बताया था और आज भी बता देना चाहता हूँ। जो दोस्त मेरे साथ नए जुड़े हुए हो देख लो, ये वाला जंगल ऐसा ही होता है। इस जंगल में अजीब अजीब कुछ घटना घटता ही है दोस्तों। तो चलो इसे इग्नोर करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। अरे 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 वो क्या है? वो तो एक आउल लग रहा है मुझे देखने पर। वो देखो दूर एक आउल जैसा कुछ दिख रहा है, शायद आप लोगों की नज़र में आए भी ना। ये देखो दोस्तों एक आउल है शायद। तो चलो आगे बढ़ के थोड़ा देखते हैं कि वो आउल है कि नहीं। दोस्तों वो तो एक आउल ही है दोस्तों, वो एक आउल है। अरे भाई साहब उड़ गया वहां से। तो देखो उसे छोड़ते हैं आउल को और हमारे खिलौनों की तरफ कंसंट्रेट करते हैं, ठीक है। तो चलो ये देखो यहाँ पे एक खिलौना, ये कौन सा खिलौना है दोस्तों देख लो। अरे वाह दोस्तों ये तो एक auto rickshaw है। इसका कंडीशन देखो बढ़िया है, पर नीचे से इसका व्हील चेम्बर ही गायब है। कहाँ गया इसका व्हील चेम्बर? आसपास ढूंढ लेता हूँ दोस्तों, क्या जाने मिल जाए हमें इसका व्हील चेम्बर। नहीं है दोस्तों आसपास तो कोई भी व्हील चेम्बर नहीं दिख रहा है। देखो खिलौना खोजने आए थे और एक आउल देख लिया। तो दोस्तों कौन कौन देखा है मेरे साथ आउल, एक लाइक कर देना, मैं समझ जाऊंगा दोस्तों। ये देखो ये तो एक auto rickshaw है, वो भी बढ़िया कंडीशन में। जस्ट इसका नीचे से व्हील चेम्बर गायब है, पर इसका कंडीशन सच में बढ़िया है दोस्तों। देखो कितना ग्लो कर रहा है इसका colour, yellow and green colour combination में। देखो अंदर ब्लैक का भी कॉम्बिनेशन दिया गया है। तो चलो इसे जाके हम कलेक्टिंग बाकेट में सबसे पहले कलेक्ट कर लेते हैं। ये देखो कलेक्ट कर लिया दोस्तों यहाँ पे। और आसपास देख लेता हूँ कि और कुछ हमसे मिसिंग मिसिंग ना हो जाए दोस्तों, क्योंकि जंगल बहुत बड़ा है, खिलौना भी बहुत ज़्यादा ही है। तो चलो कलेक्टिंग बाकेट को उठाते हैं। और ये देखो यहाँ पे खिलौना था, यहाँ पे रखता हूँ। ये देखो थोड़ा छोटा सा ही जंगल है पर घना है बहुत। ये देखो कलेक्टिंग बाकेट लगभग फुल हो चुका है। तो देखो हमारे सामने और भी खिलौना है, ये देखो इसे हम निकालते हैं। कौन सा खिलौना है दोस्तों देख लो।
अरे वाह दोस्तों, ये तो train इंजन है। देखो sky blue and pink colour में कितना ज़्यादा ग्लो कर रहा है ये, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है दोस्तों। इसका आगे से व्हील खुला हुआ है, पर इसका व्हील कहाँ गया पता नहीं। एक भी खिलौना का हमें व्हील नहीं मिल रहा है आसपास, पर बाकेट में भी आज नहीं है व्हील। तो कहाँ गया इसका व्हील, हमें ढूंढना तो पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि हम टूटा खिलौना नहीं ले जाएंगे। हम इसे ठीक करने के लिए इसका बाकी पार्ट हम खोजेंगे ही खोजेंगे। तो दोस्तों यहाँ से हमने ये वाला train इंजन कलेक्ट कर लिया जिसका एक व्हील गायब था आगे का। और दोस्तों यहाँ ये देखो, ये देखो, ये दो खिलौना तो हमने देखे ही थे। ये देखो दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है, अब इसे देखो दोस्तों। ये तो एक mini tractor है, या फिर लिखा भी हुआ है mini tractor पर। mini tractor का पीछे से व्हील खुला हुआ है और देखो इसमें एक ड्राइवर भी दिया गया है। तो ड्राइवर सब तो ये tractor ऑपरेट कर रहा होगा, पर ये चला नहीं पा रहा होगा क्योंकि इसका पीछे से दो सेट व्हील ही गायब है। तो चलो इसे भी हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर कलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें भी हमें attachment की ज़रूरत पड़ेगा। तो इसे हम कलेक्टिंग बाकेट में ले लिया। और इसका व्हील यहाँ पे है क्या, यहाँ पे तो ये देखो, यहाँ से हमने कलेक्ट किया था ये mini tractor को, पर आसपास व्हील नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो चलो ये देखो और एक खिलौना यहाँ पे। तो दोस्तों ये कौन सा खिलौना है, इसे ज़रा आप देखो। ये तो एक नैनो कार है दोस्तों। देखो येलो कलर का नैनो कार, वो भी बढ़िया कंडीशन में। इसका सभी व्हील्स इसमें मौजूद है दोस्तों, किसी भी जगह से कोई भी पार्ट टूटा फूटा या डैमेज नहीं है दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में मिला हुआ है खिलौना। देखो इसका अंदर का इंटीरियर देख लो दोस्तों, बहुत बढ़िया लग रहा है। स्टीयरिंग देखा, बिल्कुल रियल नैनो जैसा ही लग रहा है दोस्तों, कहीं से भी आप समझ नहीं पाओगे कि ये एक खिलौना वाला नैनो है। तो दोस्तों बहुत बढ़िया कंडीशन में है, तो इसे हम बाकेट के अंदर रख देते हैं क्योंकि इसमें कोई भी attachment की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। तो बाकेट को यहाँ से उठाते हैं क्योंकि यहाँ से हमने खिलौना कलेक्ट कर लिया है, पर यहाँ पे था, यहाँ पे था। और एक बार देख लेता हूँ आसपास आसपास। अरे देखो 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 ज़रा कहाँ पे है खिलौना। तो चलो यहाँ पे हम कलेक्टिंग बाकेट को रखते हैं। और दोस्तों ये देखो ऊपर एक खिलौना रखा गया है, तो चलो इसे उतारना है। ये कौन सा खिलौना है? अरे वाह दोस्तों, ये तो एक बस है। देखो एक बस मिला है हमें, वो भी purple and white colour combination में। अरे इसका व्हील देखो दोस्तों, कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक है इसका। गोल्ड एंड वाइट कलर में देखो कितना ज़्यादा जच रहा है, बहुत ही बढ़िया तरीके से घूम भी रहा है। आर्मी वाला बस भी लिखा हुआ है दोस्तों, एक आर्मी वाला बस है। तो चलो बस को भी हम बाकेट के अंदर रख देते हैं। बाकेट देखो हमारा लगभग फुल हो चुका है। एक काम करते हैं दोस्तों, और एक बार आसपास देख लेते हैं क्योंकि हमारा बाकेट फुल हो चुका है, ज़्यादा मिलेगा तो नहीं ले जा पाएंगे दोस्तों। देख लेते हैं कि दो तीन खिलौना कुछ भी करके ले जा पाएंगे तो देख लेना है हमें आसपास। अरे देखो ये देखो व्हील स्टेशन हमें मिल चुका है, यहाँ पे ही है सभी खिलौना का व्हील्स। ये देखो दोस्तों, आगे देखो व्हील स्टेशन में व्हील रखा गया है, वहाँ पे तो व्हील चेम्बर जैसा भी कुछ दिख रहा है दोस्तों। तो चलो आगे बढ़कर देखते हैं यहाँ पे कितना ज़्यादा व्हील्स है। तो दोस्तों लगभग यहाँ पे मुझे लग रहा है सभी खिलौनों का व्हील्स है, क्योंकि देखो एक ही जगह में सभी व्हील्स को रखा गया है। मुझे लग रहा है दोस्तों यहाँ पे ही हमें सभी खिलौनों का व्हील्स मिल चुका है। ये देखो व्हील चेम्बर, हमें auto rickshaw का व्हील चेम्बर चाहिए था। देखो हमें एक साथ दो दो व्हील चेम्बर मिल चुका है। व्हील चेम्बर तो और किसी भी खिलौनों का बाकी नहीं था दोस्तों, इसका मतलब और भी खिलौना यहाँ पे है। तो चलो इसे जाके हम कलेक्टिंग बाकेट के अंदर रख देते हैं। ये देखो कलेक्टिंग बाकेट इतना ज़्यादा फुल हो चुका है ना दोस्तों कि साइड से भी सब गिर रहा है। तो चलो आसपास और एक बार देख लेते हैं कि आसपास और कुछ है कि नहीं। यहाँ पे तो कुछ नहीं है, इस साइड में भी तो मुझे कुछ नहीं दिख रहा है। इस साइड में ये देखो दोस्तों, ये देखो यही था यहाँ पे। ये देखो ये तो jcb लग रहा है। हाँ दोस्तों ये तो एक jcb है। देखो jcb का कंडीशन तो बढ़िया है, जस्ट इसका नीचे से व्हील चेम्बर खुला हुआ है, तो व्हील चेम्बर भी हमें मिल चुका है। ये देखो यहाँ पे क्रैक है दोस्तों, इसमें डैमेज है दोस्तों। ये देखो नीचे का प्रॉब्लम तो था ही, ये देखो यहाँ से इसका छत भी टूटा हुआ है। तो चलो इसे भी जाके कलेक्टिंग बाकेट के अंदर रख के आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के हम कहीं पे बैठ के अटैचमेंट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से अटैचमेंट पॉइंट में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे दोस्तों, जिससे कि हमें पता चले आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है इस वजह से। तो दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, सच में बहुत मेहनत लगता है कि क्या बताओ दोस्तों। एक्सपीरियंस बहुत बुरा होता है कभी-कभी, कभी-कभी अच्छा भी होता है, क्योंकि दोस्तों खून चूसने वाला कीड़ा पकड़ लेता है। कभी-कभी बारिश में भी खिलौना ढूंढने जाता हूँ, किसी ग्राउंड में, ट्री में या किसी जंगल में, जहाँ पे भी बोलो दोस्तों, हम कहीं पे भी पहुँच जाते हैं खिलौनों की खोज में, क्योंकि खिलौना हमें इतना ज़्यादा पसंद है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को भी पसंद होगा। तो दोस्तों और एक बार वार्न कर देना चाहता हूँ कि आप लोग ऐसा कुछ घर पे करने की बिल्कुल कोशिश मत करना। हम जाते हैं आप लोगों के लिए खिलौना लाते हैं, आप लोग जस्ट बैठ के हमारे वीडियो देखो, बस इतना ही दोस्तों। तो चलो मिलते हैं आप सभी से अटैचमेंट पॉइंट पे, तब तक के लिए बाय बाय। तो देखो दोस्तों लेकर आ चुका हूँ आप लोगों के लिए आज का खिलौना। तो खिलौना ढूंढने में बहुत ज़्यादा मज़ा भी आया दोस्तों, डर भी लगा है। अचानक एक पत्ता हिला बहुत ज़ोर से, वो देख के हम डर गए थे। तो दोस्तों ये देखो हम बाकेट के अंदर से सभी खिलौनों को बाहर निकाल लेते हैं, और तब तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। तो देखो आज हमें व्हील स्टेशन में व्हील मिला था दोस्तों, क्योंकि हमें बाकेट के अंदर आज व्हील नहीं मिला था। ये देखो आज बढ़िया खिलौना हमें बहुत ज़्यादा ही कम मिला है दोस्तों, और और क्या बताऊँ दोस्तों, सभी टूटा फूटा था। तो टूटा फूटा कौन सा कौन सा है आप लोगों ने तो नोटिस किया ही होंगे दोस्तों। ये देखो आज कुछ ज़्यादा ही खिलौना मिल चुका है बाकेट के अनुसार। बाकेट बहुत ज़्यादा छोटा पड़ गया है दोस्तों। तो चलो बाकेट को ऐसे रखते हैं, एक काम करते हैं इन सभी को बाकेट के अंदर ही डाल देते हैं, क्योंकि हमें आसानी होगा। एक ही जगह में इकट्ठा होगा तो हमें निकालने में भी आसानी होगा, कहीं पे गुम भी नहीं होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम अटैचमेंट करने वाले हैं हमारा ये दो ट्विंस खिलौनों का। तो दोस्तों दोनों को एक साथ ले लेते हैं और दोनों को ही सेम ही अटैचमेंट था, जिस वजह से इसे घुमा लेना होगा। ये देखो घुमा लिया, ये देखो यहाँ पे भी घुमा लिया। तो दोस्तों घुमाकर क्या करना होगा आप देखो, यहाँ पे एक सेट मिल जाएगा, यहाँ पे एक सेट मिल जाएगा, मतलब एक ही कार में, सॉरी एक ही ट्रक में दो सेट मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को दिखा देता हूँ प्रैक्टिकली। ये देखो यहाँ से हमें इसका व्हील निकाल लेना है। ये देखो व्हील निकाल लिया, चारों व्हील ही निकाल लेते हैं। ये देखो इसे सेट व्हील बोला जाता है दोस्तों, क्योंकि एक ही रॉड में दो व्हील ऑलरेडी फिक्स्ड अटैच किया गया है दोस्तों। ये खुलेगा नहीं, बिल्कुल टाइट है। तो चलो इसे हम कैसे अटैच करते हैं देख लो, और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। ये देखो इसका व्हील चेम्बर में जस्ट बैठाया, हल्के हाथों से जस्ट प्रेस कर दिया। ये देखो दोस्तों प्रेस हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे सिंपली और एक व्हील को प्रेस कर देना है। ये देखो दोस्तों ये हमारा एक ट्रक रेडी हो चुका है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट ट्रक की तरफ। ये देखो यहाँ पे जस्ट बैठाओ, हल्के हाथों से प्रेस कर दो। ये देखो ये भी जुड़ चुका है, और ये देखो ये भी सेम प्रोसेस से जुड़ जाएगा। ये देखो दोस्तों दोनों TOY हम एक साथ अटैच कर दिया, बिल्कुल परफेक्टली जुड़ चुका है और कहीं से भी इसका कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। दोनों देखने में भी बिल्कुल सेम है और वेट में भी बिल्कुल सेम है। एक में टैंक है और एक में है क्रेन। तो दोस्तों दोनों खिलौनों को एक साथ रख दिया साइड में। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि है हमारा ये वाला auto rickshaw का अटैचमेंट। तो दोस्तों auto rickshaw का प्रॉब्लम क्या था? auto rickshaw का प्रॉब्लम था इसका नीचे से व्हील चेम्बर खुला हुआ था। तो इसका व्हील चेम्बर देखो यहाँ पे है। auto rickshaw का तीन ही व्हील होता है, हमेशा याद रखना दोस्तों auto rickshaw में तीन ही व्हील होता है और ऐसा वाला व्हील चेम्बर हमेशा auto rickshaw का ही होता है दोस्तों। ये देखो यहाँ पे देखना है कहाँ कहाँ पे हमें लॉक करना है। यहाँ से तो मुझे लॉक नहीं दिख रहा है दोस्तों, पीछे से। हाँ दोस्तों ये देखो लॉक मिल चुका है हमें इसका। ये देखो यहाँ पे एक छेद दिख रहा होगा आप लोगों को, यहाँ पे एक छेद दिख रहा होगा, और यहाँ पे देखना है, ये देखो, ये देखो यहाँ पे एक लॉक है और यहाँ पे एक लॉक है। तो कैसे इसे अटैच करना है देख लो दोस्तों। ये देखो ये अंदर का पार्ट है, इसका इंजन है। तो चलो, और ये बाहर रहेगा। तो दोस्तों ऐसा करके ये देखो ये पीछे दो छेद है ना दोस्तों, ये जस्ट छेद में जस्ट इसे डाल दो। ये देखो डाल दिया दोस्तों, बिल्कुल परफेक्टली ये जुड़ चुका है। और ये देखो इसे थोड़ा आगे की तरफ खींच लेना है। ये देखो दोस्तों खींचते ही बिल्कुल परफेक्टली टाइट ये फिट हो चुका है दोस्तों। तो चलो इसे भी साइड में रख देता हूँ। ये देखो तीन खिलौना अटैच हो चुका है। अब आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट की तरफ, जो कि है हमारा ये jcb का अटैचमेंट। तो दोस्तों jcb का क्या प्रॉब्लम था? jcb का प्रॉब्लम था व्हील चेम्बर खुला हुआ था। यही है jcb का व्हील चेम्बर दोस्तों। ये देखो ये व्हील भी टूटा हुआ है यहाँ से देखो jcb का छत भी टूटा हुआ है, ये देखो यहाँ से jcb का स्टेयरिंग भी टूटा हुआ है, मतलब ये TOY बिल्कुल ही डैमेज्ड है। तो चलो डैमेज TOY को ही ठीक करते हैं आज। ये देखो यहाँ से देखो बिल्कुल जुड़ चुका है दोस्तों, परफेक्टली जुड़ गया है दोस्तों। इसे अब साइड में रख देंगे क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ हम कर नहीं पाएंगे, हमारे पास अभी ग्लू नहीं है, ग्लू होता तो इसे ज़रूर चिपका देते। तो चलो यहाँ पे साइड में रख देता हूँ। टोटल चार खिलौना हो चुका है, बीच में एक पेड़ है छोटा सा। तो दोस्तों आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment की तरफ, जो कि है हमारा ये वाला mini tractor का attachment. तो mini tractor का क्या प्रॉब्लम था दोस्तों? mini tractor का प्रॉब्लम भी सिंपल था। ये देखो इंजन से रॉड निकला हुआ है दो, तो इंजन में जस्ट ये हमें पीछे का दो व्हील अटैच कर देना है। तो ये दो व्हील इसका ही है, क्योंकि दोस्तों हमने ऑलरेडी ये वाला व्हील देख के ही समझ गए थे कि ये tractor का ही व्हील है। तो दोस्तों यहाँ पे हम इस रॉड में एक को अटैच कर देते हैं। ये देखो एक अटैच हो चुका है, अब दूसरे को भी अटैच करना है। यहाँ पे ये देखो सेम प्रोसेस से यहाँ पे अटैच कर देना है। ये देखो अटैच हो चुका है। तो अब tractor को हम साइड में रख देंगे क्योंकि इसमें और कोई भी किसी तरह का प्रॉब्लम ही नहीं है दोस्तों, बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में आ चुका है mini tractor. तो चलो दोस्त अब तुम प्यारे तरीके से ड्राइव करो, खेलो कूदो, कुछ भी करो, क्योंकि ड्राइवर सब वो व्हील के बिना ड्राइव ही नहीं कर पा रहा था दोस्तों, अब ड्राइव कर पाएगा तो उसे छोड़ दिया। आते हैं हमारा नेक्स्ट attachment की तरफ, जो कि है हमारा आखिरी वाला attachment आज का। ये देखो दोस्तों ये है हमारा train इंजन। तो train इंजन का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, ये देखो इसका व्हील था, व्हील को इस छेद में से डालना है, अब दूसरी साइड के छेद में से जस्ट निकाल लेना है। ये देखो निकल गया, ये देखो दोस्तों निकल गया। अब जस्ट क्या करना है, इस रॉड में ये वाला व्हील को डालना है। ये देखो ये व्हील को हम यहाँ से डाल दिए, ये देखो परफेक्टली जुड़ चुका है। अब जुड़ चुका है तो दोस्तों इसे भी साइड में रखना होगा क्योंकि इसका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। तो चलो इसे भी साइड में रख दिया। ये देखो हमारा पास आज टोटल रिपेयर के रख किया हुआ खिलौना छः है, तो चलो रख दिया छः खिलौनों को। और दोस्तों यहाँ पे देखो बचा हुआ है बढ़िया बढ़िया खिलौना, जो कि है कंस्ट्रक्शन व्हीकल रोड रोलर। ये तो बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था ही, इसे भी हम सामने रख देते हैं क्योंकि इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये देखो ये है एकदम रियल नैनो जैसा ही एकदम हुबहू एक कार, जो कि नैनो कार ही बोल सकते सकते हैं हम। ये येलो कलर का नैनो कार। और ये देखो बस, ये है आर्मी वाला बस दोस्तों। ये सबसे बढ़िया कलर कॉम्बिनेशन में आया है हमारे पास, white purple and gold colour combination. तो चलो इसे भी हम यहाँ पे रख देते हैं। तो दोस्तों देख लो आज का हमारा खिलौनों का कलेक्शन, टोटल छः खिलौना हमें टूटा फूटा मिला था, तीन खिलौना मिला था बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में, और कलेक्टिंग बाकेट भी हमें बहुत बढ़िया जगह में दिखा था। आज सब, आज सबसे पहले ये वाला कलेक्टिंग बाकेट ही हमारे नज़र में आया था। तो दोस्तों ऐसे मज़ेदार कंटेंट कंटेंट के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को देखते वक्त वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे। और दोस्तों आप लोग ऐसा कुछ घर पे करने की बिल्कुल कोशिश मत करना, ठीक है दोस्तों। मिलेंगे आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।